इन दौर में ड्यूटी के दौरान एक हाथसा हुआ, इसमें एक हाथ गवाना पड़ा, हाथसे के बाद ऐसा लग रहा था कि अब तो जिन्दिगी भर परिशानिया उठानी पड़ेगी, एक हाथ से कैसे पुलिस की नौकरी होगी, कैसे जीवन चल पाएगा, लेकिन परिवार ने होसला बढ़ाया और इस होसले को वरिस्ट अधिकारियों ने आगे बढ़ाया, उसके बाद तो जीवन में फिर कभी पीछे मुड कर नहीं देखा, यह कहानी है, सीहोर के पुलिस कॉंस्टिबल मनूज कुमार राओ की, वे पिछले 17 वर्षों से एक हाथ से पुलिस की न अब जिन्दी की भर परिशानिया ही परिशानिया है, लेकिन ऐसे वक्त में परिवार और वरिस्ट अधिकारियों का संबल काम आया और अब जीवन बहतर चल रहा है, मनूज कुमार राओ पिछले 27 वर्षों से सीहोर में रहकर पुलिस की नौकरी कर रहे है, उनका कहना है कि पुलिस विभा के वरिस्ट अधिकारियों का हमेशा से सहयोग मिलता रहा है, और उनकी होसला अफजाई से मैं अपनी ड्यूटी कर पा रहा हूँ, एक हाथ गवाने के बाद भी वे अपनी ड्यूटी को पूरी मांदारी और लगन के साथ निभा रहे हैं हाथ सा हुआ था, जो हाथ को काफी समय इलाज भी करवाया, मगर जॉइंट नहीं हो पाया, सर, क्या नाम है आपका, जी मनुष को मार रहा हूँ, सर, सी ओर में आप कितने सालों से ड्यूटी कर दा है, जी सी ओर में मुझे 27 येर होगा है, यहां सी ओर में ट्रेनिंग के बाद में कम से कम 25-25 साल हो चुके हैं, सर, यह जो हास्षा आपके साथ में हुआ है, तो कब हुआ और केश्द हो गए था, यह सर क्या है, 2005 में ड्यूटी दर्वान इंदोर बगड़ा गए थे, तो वहां द्वारा यह हास्षा हुआ था, जब से ड्यूटी कर रहा है, कोई परेशानी तो नहीं होती ड्यूटी करन हाला कि अधिकारे उनके ड्यूटी ऐसी जगह ही लगाते हैं, जहां मनोज कुमार राओ को ज्यादा परिशानिया ना आए, टाइम 8 मद्रप्रदेश के लिए सीहोर से वसीम उद्दीन की रिपोर्ट अधिकारे नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इसके साथ ही चैनल को लाइक, फॉलो और शेयर करना बिल्कुल न भूले, हमें इंतजा रहता है आपके कमेंज का